सात अगस्त को राष्ट्रीय हथकरघा दिवस के रूप में मनाया जाता है 2015 से ही, क्योंकि 7 अगस्त 1905 को स्वदेशी आंदोलन की शुरुआत हुई थी। और 7 अगस्त 2021 को जेवलिन थ्रो में स्वर्ण पदक जीता था ओलंपिक में नीरज चोपड़ा ने, इसलिए राष्ट्रीय जेवलिन दिवस के रूप में भी 7 अगस्त को मनाया जाता है। 8 अगस्त 1942 को भारत छोड़ो आंदोलन शुरू हुआ था, तो इस दिन को याद करते हैं 8 अगस्त को। अदिति स्वामी विश्व तीरंदाजी चैंपियनशिप जो कि बर्लिन में आयोजित हो रहा है, व्यक्तिगत विश्व चैंपियन खिताब जीतने वाली पहली भारतीय हो गई हैं। इसके साथ ही इस प्रतिस्पर्धा में सबसे कम उम्र की वर्ल्ड चैंपियन बन गई हैं। व्यक्तिगत स्पर्धा जीतने वाली 17 वर्ष की मात्र हैं। कुछ समय पहले अर्थात दो तीन महीने पहले इन्होंने जूनियर वर्ल्ड चैंपियनशिप भी जीता था। हाल ही में सरकार ने किस कक्षा तक के पाठ्यक्रम में स्वास्थ्य व शारीरिक शिक्षा को अनिवार्य कर दिया है, अभिन्न अंग बना दिया है? कक्षा एक से कक्षा बारह तक याद रखिएगा। डॉक्टर हुन मैनेट ये कहाँ के नए प्रधानमंत्री बने हैं? कंबोडिया के। गुरु गोरखनाथ बोर्ड ये राजस्थान राजस्थान सरकार ने स्थापित किया है इस बोर्ड को। किसके लिए? तो जोगी, yogi और नाथ जैसे पिछड़े वर्गों के कल्याण के लिए इसको शुरू किया है गुरु गोरन गोरखनाथ बोर्ड। दुबई जो कि यूएई में स्थित है, हमदान बिन मोहम्मद स्मार्ट विश्वविद्यालय में अंतर्राष्ट्रीय शिक्षा शिखर सम्मेलन आयोजित हुआ। पूछेगा अंतर्राष्ट्रीय शिक्षा शिखर सम्मेलन कहाँ आयोजित हुआ? दुबई में आयोजित हुआ। कहाँ आयोजित हुआ? हमदान बिन मोहम्मद स्मार्ट विश्वविद्यालय में। जीवन प्रत्याशा संबंधित कुछ आंकड़े भी प्रस्तुत किए गए, जिसमें यह बताया गया कि कोविड के कारण जापान की जो जीवन प्रत्याशा है उसमें लगातार दूसरे वर्ष गिरावट दर्ज की गई। जापान में जहाँ महिलाओं की महिलाओं की जीवन प्रत्याशा सबसे अधिक है पूरे विश्व में, वहीं पुरुषों की जीवन प्रत्याशा के मामले में अब जापान चौथे स्थान पे चला गया है। पुरुषों की जीवन प्रत्याशा में पहले स्थान पे स्विट्जरलैंड है, दूसरे पे स्वीडन है और तीसरे स्थान पे ऑस्ट्रेलिया है, चौथे पे जापान चला गया है। अमृत भारत स्टेशन योजना के तहत देश भर में कितने railway स्टेशनों का आधुनिकीकरण किया जाएगा? अभी हाल ही में रेल मंत्रालय के द्वारा ये इनिशिएटिव शुरू किया गया, तो कुल 508 स्टेशनों का आधुनिकीकरण किया जाएगा, जिसमें उत्तर प्रदेश के 55 स्टेशन, उत्तर प्रदेश के बराबर ही अर्थात 55 स्टेशन राजस्थान में भी, और बिहार की जो परीक्षा देने जा रहे हैं उनचास स्टेशन बिहार में आधुनिकीकरण किए जाएँगे। प्रार्थना थोम्बारे स्पेन में आयोजित महिला टेनिस हाईकोर्ट स्पर्धा में इन्होंने युगल खिताब जीता। आज के लिए इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद।